प्यारे भाही और बहनों, जब हमारे प्रभू येशु क्रिस्थ इस दुनिया से विदा ले रहे थे, उस समय अपने प्रेजितों को उन्होंने आदिश दिया था। तुम लोग जाओ सारे संसार में और जो कुछ मैंने तुमको सिखाया, दूसरों को भी सिखाना। क्रिस्थिय समुदाई इन्ही बातों पर ध्यान देते हुए, प्रभू येशु की शिक्षा को जीने की कोशिस करता आया है। जब प्रेजित लोग प्रभू येशु की शिक्षा को दूसरों को देने लगे, प्रचार करने लगे, फ़स्परूप कलिस्या की शुरवात हुई। और ख्रिस्तिय प्रभू येशु की शीवन जीने के लिए हर कोशिस करते रहे। आपसमें प्रेञ, सहयोग, सेवा जो भी प्रभू येशु की शीवन में उन्होंने देखा था और उसे बैस सीखे थे। अब दूसरों को भी देने के लिए और सब्रतम अपनी जिवने उसको जीने के लिए हर कोशिस करते रहे इसलिए आज जो कलिस्या हमाले एक दान स्वरुप इश्वर कवर्दान है हम सब इस कलिस्या के सदसी होकर आज की दुनिया में साक्षी बनने के लिए प्रभु की का आदिश के आदिश के अनुसार अपने जीवन बिताने के कोशिस कर रहे है लगु क्रिस्ट समुदाय एक ऐसा समुदाय है जो क्रिस्टियों के लिए प्रभु येशु क्रिस्ट का जीवन, प्रभु येशु का विश्वास, रापस में भायचारा और प्रेम, सेवा के रूप में प्रस्तुत करने के लिए एक साधन है जब कभी ख्रिस्टिय इस लगू, ख्रिस्टिय समुदाय होकर एकत्र होते हैं पुवित उसु समाचार का आदान, प्रदान होता है विशेश कर, प्रभु के वचनों पर ध्यान देकर, मनन कर प्रभु इन वचनों से हमाले आज क्या बोल रहे हैं प्रभु का संदेश हमाले आज क्या है कारी रूम में हम कैसे ही इसको प्रकट करेंगे इस पर हम मनन करते हैं, ध्यान देते हैं तो हम भी धीरे धीरे एक ऐसा समुदाय बन जाते हैं जहां प्रभु का वचन, हमारा विश्वास और संसकार, विशेश कर पुवित्र परम्रस्थात का संसकार हमारे बीच हमको एकता में और प्रेम में मानता है। इसलिए कलकता में जो लगु कृस्चि समुदाय का कन्वेंशन का आयोजन हो रहा है, मैं आप समों को स्वागत करता हूँ इस कन्वेंशन में भाग लेने के लिए और कलकता जो हम समों के लिए एक आनन का अनुभव होने का विश्वास है या आनन आप समों का भी हो यही मेरी कामना है। तो मेरा यही बिश्वास है कि हमारा कृस्टिय बिश्वास और भी बढ़ जाएगा और हम लगु कृस्टिय समुदाय के सदस्य एक सुधिर कलिस्य बनकर यहां से अनुभव करके अपने अपने धर्म प्रांतों में वापस जाकर इसी लगु कृस्टिय वातावरण में हम जीवन बिताएंगे, प्रभु के सचे शिश्य होने की हमारी कोशिस जारी रखेंगे आप दुन्या के लिए एक साक्षी बर जाएंगे, यही क्रिपा प्रभु येसू आप सबुत को प्रदान करे और मा मर्यम हम सबुँत के लिए प्रातन करे, यही मेरी जोई जीशू धन्नेवाद।